जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ वेस्त था, बाद में फॉन्फिन आराज चुरू हो गए, तो मैंने किसी को पूछा, यार ये तो ठीक है आकड़े मागड़े तो, मुझे ये बताओ कि EVM जिन्दा है तो मर गया? क्योंकि ये लोग ताई करके बैठे थे, कि भारत के लोगतंत्रों और लोगतंत्र की प्रक्रियात के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए, और लगातार EVM को गालिज देना, और मुझे तो लगता था कि साइदी इस बार, वो EVM की अर्थी निक्का जुलूस निकालेंगे, लेकिन चार जुन शाम आते आते, उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया, ये ताकत है भारत के लोगतंत्रों, ये ताकत है भारत के निस्पत्ता की, ये भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायो की, और मैं मानता हूं कि ये, आशा करता हूं कि, पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई देगा, लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद, EVM को लेकर करके नाजनी की शुरूआ करीए, लेकिन के सु ये, चुनाव के समय में ने पहली बार देगा, शायद हर तीसरे दिन, इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आएं, इसके लिए सुप्रिम कौर्ड के दरवाजे खट-खट आए गए, पार्टी, पार्टी के अप्लिकेशन, और एक ही टोली थी, और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास हैसे लोग, सुप्रिम कौर्ड का उप्योग करते हुए, कैसे रुकावट डाले, इसका निरंतर प्रयास करते रहें, और चुनाव आयोक की ताकत का ये बड़ा हिस्सा, अधालतों में, इस पी कबर्स में, निराशा लेकर के, इस लोग मैदान में आये थे, कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो, ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये, हम दुनिया के सामने भारत को भी बद्नाम कर लें, ये शडियंतर का हिस्सा था दोस्तों, और कभी भी देश उनको म इनका विरोत करते हैं, तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ, मैं मानता हूँ ये लोग मन से, पिछली शताबनी के सोच वाले लोग हैं, वे टेकनोलोजी को हम महत्व न समगते हैं, तो टेकनोलोजी स्विकार करने को तयार है, और ये सिरफ EBM में दिखाई दिया ऐसा ने, UPI में दिखाया, जब हमने कहा हैं कि हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें कि फिंटेक के दुनिया में आज हिंदुस्तान का नाम हो गया, मानने को त्यार रहे हैं, आधार, आज देश के पहचान बना है, मैं तो देख रहा यह प्रगति के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेकनलोजी के विरोधी, इंडी एलाइंस हमने देखा है, साथियों इस देश के लिए यह भी चिंता का विशह है, कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयास, और कितना एक्स्ट्रीम है, मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर अब डेमोक्रिसी हैं और ये दुनिया में जा करें कि बता रहे हैं ने ने हमारे देश में तो डेमोक्रिसी जी सा कुछ ने को मोधी बैठ गया है चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया कुछ तो गड़बड़की होगी ये जो इनकी मनस्तिती है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिय विस्वात पदा कड़े का जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूं कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूं